भारत और श्रीलंका के बीच हुए डे नाइट टेस्ट मैच में भारत ने एक तरफा अंदाज में जीत दर्ज करते हुए दो मैचों की सीरीज में श्रीलंका का सुपड़ा साफ कर दिया। भारत ने खेल के तीसरे दिन मेहमानों को दूसरी पारी में 208 के स्कोर पर ऑल आउट कर दो सौ अड़तीस रन से मैच अपने नाम कर लिया। अब तक खेले गए कुल चार डे नाइट टेस्ट में भारत की ये तीसरी जीत है। 2017 में बांग्लादेश के खिलाफ कोलकाता के ऐतिहासिक ईडन गार्डन स्टेडियम में भारत ने जीत की गाथा लिखी थी, जिसके बाद दूसरा डे नाइट टेस्ट भारत ने साल 2021 की शुरुआत में ऑस्ट्रेलिया दौरे पर खेला था, जहां उसे शर्मनाक हार झेलनी पड़ी थी। बाद में भारत ने अपने घर पर अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में इंग्लिश टीम को मात दी थी। भारत की ही तरह श्रीलंका का भी ये चौथा पिंक बॉल टेस्ट था। श्रीलंका को 2-0 से रौंदते हुए भारतीय टीम ने घरेलू मैदानों पर लगातार पंद्रहवीं सीरीज जीत का रिकॉर्ड बना लिया। बता दें कि साल 2012 से लेकर अब तक भारत अपनी धरती पर कोई टेस्ट सीरीज नहीं हारा है। आखिरी बार इंग्लैंड ने भारत को हराया था, तब टीम के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी थे। इसके बाद से भारत का विजय अभियान जारी है। किसी अन्य टीम का ऐसा प्रदर्शन नहीं रहा है। वहीं नंबर दो पर ऑस्ट्रेलिया है। कंगारू टीम ने दो बार लगातार 10 टेस्ट सीरीज जीती है। बता दें कि मैच में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम ने विपरीत हालातों में श्रेयस अय्यर बानवे रनों की साहसिक पारी के बूते जैसे तैसे दो सौ बावन रन बनाए। बाद में उसी दिन छियासी रन पर श्रीलंका के छह विकेट भी गिरा दिए। दूसरे दिन आधे घंटे के भीतर भीतर श्रीलंका टीम सिर्फ 109 रनों पर सिमट गया। तेज गेंदबाज जसप्रीत bumrah ने टेस्ट क्रिकेट में आठवीं और अपने देश में पहली बार पारी में पांच या इससे अधिक विकेट चटकाए। श्रीलंका टीम का भारत के खिलाफ ये दूसरा लोवेस्ट स्कोर था। भारत के लिए दूसरी पारी में भी श्रेयस अय्यर ने अर्धशतक ठोका। साथ ही भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत ने जोरदार अर्धशतकीय पारी खेली और 40 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया। उन्होंने 28 गेंद पर अपनी 50 पूरी की और भारत की ओर से टेस्ट क्रिकेट में सबसे कम गेंद पर अर्धशतक बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। उन्होंने भारत के पूर्व कप्तान कपिल देव के भारतीय रिकॉर्ड को तोड़ा। कपिल ने दिसंबर उन्नीस सौ बयासी में कराची में पाकिस्तान के खिलाफ ये रिकॉर्ड बनाया था। पंत ने अपनी पारी में सात चौके और दो छक्के लगाए। इसके अलावा टेस्ट क्रिकेट में किसी विकेट कीपर द्वारा सबसे तेज हाफ सेंचुरी का रिकॉर्ड भी पंत ने अपने नाम कर लिया। Desk report, DK news.